इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबर हम आपको दिखा रहे हैं वो दिखा रहे हैं हम आपको विजय चौक से, जहां पे पार्लियामेंट के बाहर अगर आप लोग देख पाएंगे तो तमाम जो है जितने भी सांसद हैं, जो विपक्ष है वो सारा एक साथ एकजुट हो चुका है। सारे के सारे सांसद एक साथ यहां पे मार्च करने के लिए आ चुके हैं। राष्ट्रपति भवन को यहाँ पे घेरने की कोशिश की जा रही है, हालांकि की जा रही है। इस वक्त विपक्ष और पुलिस जो है वो आमने सामने है और भारी पुलिस बल जो है वो यहाँ पे लगा हुआ है। बताया जा रहा है कि यहाँ पर जो है वो धारा एक सौ चौवालीस लगी हुई है, यहाँ पर किसी प्रकार का कोई धरना या मार्च जो है वो नहीं किया जा सकता। लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर जो सांसद हैं मल्लिकार्जुन खड़गे और राघव चड्ढा से लेकर तमाम सांसद जो हैं वो आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, राष्ट्रपति से मिलने की मांग कर रहे हैं। आपको दिखा दें कि उनके हाथ में जिस तरीके के पोस्टर हैं उसमें मोदी और अडानी की तस्वीरें बनी हुई हैं और लगातार मोदी और अडानी को भाई भाई का दर्जा जो है वो यहाँ पे दिया जा रहा है। यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि मोदी और अडानी की किस तरह तरह से दोस्ती है, जिसकी वजह से जो है लोकतंत्र खतरे में आ चुका है। यहाँ पे लोकतंत्र की बात करने वाले को बोलने नहीं दिया जा रहा है। आप लोग देख सकते हैं जिस तरीके से पुलिस जो है वो रोकने की कोशिश कर रही है, लेकिन सांसद ज्यों के त्यों अपनी मांगों के ऊपर डटे पड़े हैं। कि ये बार बार जो है वो अनाउंसमेंट की जा रही है कि यहाँ पर जो है धारा एक सौ चौवालीस के तहत जो है यहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई मार्च जो है वो नहीं निकाला जा सकता। लेकिन आपको बता दें कि मल्लिकार्जुन खड़गे और साथ में राघव चड्ढा से लेकर तमाम सांसद जो है वो यहाँ पे पहुंचे हैं और जे पी सी की यहाँ पे डिमांड की जा रही है। आपको बता दें कि गुजरात अदालत ने राहुल गांधी को दो साल की सजा सुनाई है मोदी सरनेम के चलते, और जिसके बाद से उनको तीस दिन का वक्त दिया गया था अपना फैसला, अपनी पैरवी रखने का, अपना पक्ष रखने का। तीस दिन का उनको अभी वक्त दिया गया है। लेकिन यहाँ पे लगातार जो है मल्लिकार्जुन खड़गे ने मीडिया से रूबरू होते हुए ये बयान दिया है कि लोकतंत्र जिस तरीके से खतरे में है, राहुल गांधी को बोलने नहीं दिया जा रहा है, राहुल गांधी को बोलने दिया जाए। और अडानी के हाथ में जो संपत्ति जा रही है, अडानी अडानी का पर्दाफाश जो है वो यहाँ पे करने की मांग की जा रही है। हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ पे पीछे तमाम वो सांसद और तमाम यहाँ पे वो नेता लोग, यहाँ पे पूरा विपक्ष जो है वो यहाँ पे पहुंचा है और एक ही मांग जे पी सी की मांग की जा रही है। तो आप देख सकते हैं कि जिस तरह से लगातार जो है यहाँ पे सांसद जो है वो विरोध करने के लिए यहाँ पे पहुंचे थे, उनको डिटेन कर लिया गया है, उनको अब बसों के द्वारा जो है वो लेके जाया जा रहा है, यहाँ से पुलिस स्टेशन लेके जाएंगे, जाया जाएगा उनको, क्योंकि उनको बार बार ये चीज़ बोली गई थी कि धारा एक सौ चौवालीस जो है वो लगी हुई है और यहाँ पर आप लोग मार्च नहीं कर सकते, लेकिन उसके बावजूद भी जब सांसदों ने उनकी बात नहीं मानी है तो उनको डिटेन कर लिया गया है और फिलहाल जो है अभी उनको जो है वो बसों में जिस तरीके से ले जाया जा रहा है, आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि किस तरीके से सारे के सारे सांसद जो हैं अब यहाँ से डिटेन होके यहाँ से जा रहे हैं। और लगातार एक ही मांग फिर से जो है वो की जा रही है कि जो लोकतंत्र खतरे में है, राहुल गांधी को बोलने दिया।
आप देख रहे हैं Saugandh T V, सौगंध वतन की।